हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स को लेकर, उनके संरक्षण को लेकर एक मामले की सुनवाई की गई और इस संबंध में उनके संरक्षण को लेकर एक महत्वपूर्ण सलाह भी दी गई। आज इस वीडियो में हम उसी सलाह से संबंधित, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड से संबंधित तमाम पहलुओं को जानने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS की इस नई वीडियो में। वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं, यानी उन बिंदुओं की बात कर लेते हैं जिनके माध्यम से हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। तो वीडियो में हम सबसे पहले न्यूज यानी खबर की बात करेंगे, इसके बाद ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स के विषय में कुछ बुनियादी बातें जानेंगे और साथ ही ये किस तरह से विलुप्ति की कगार पर मौजूद हैं इस पर भी बात करेंगे, इनके समक्ष किस तरह के खतरे मौजूद हैं, संरक्षण के लिए क्या प्रयास किए गए हैं और इस संबंध में सर्वोच्च न्यायालय ने अब तक क्या हस्तक्षेप किया है, इन तमाम बिंदुओं पर बात करेंगे और अंत में एक प्रश्न पर बात करेंगे। प्रश्न जो है वो प्रीलिम्स का है और आप वीडियो में बताए गए तथ्यों के आधार पर इस प्रश्न को आसानी से हल कर सकते हैं। आज का जो हमारा पूरा विषय है वो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन से संबंधित है और आप इसे मुख्य तौर पर जीव विज्ञान और पर्यावरण और संरक्षण जैसे मुद्दों से, जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले आज की हमारी खबर देख लेते हैं, न्यूज देख लेते हैं। आज की हमारी जो न्यूज है वो इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन सेक्शन से है। हमारी खबर है Supreme Court floats idea of project GIB, यानी GIB यानी great Indian bustards, what is this endangered bird. यानी स्पष्ट तौर पर इस पूरी खबर में सबसे पहले इस ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स को लेकर सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जिस तरह की सलाह दी गई है, जो आइडिया दिया गया है, उस आइडिया पर बात की गई है। इसके अलावा इसमें ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो कि एक एंडेंजर्ड स्पीशीज है, उस स्पीशीज को लेकर भी समझने की कोशिश की गई है, उससे संबंधित बुनियादी बातों को जानने की कोशिश की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के विषय में कुछ बुनियादी बातें जान लेते हैं। तो बस्टर्ड एक तुलनात्मक रूप से बड़ा विशालकाय पक्षी होता है। ये मुख्य तौर पर बड़े और स्थलीय पक्षी होते हैं, टेरेस्ट्रियल पक्षी होते हैं, टेरेस्ट्रियल बर्ड होते हैं, जो कि मुख्य तौर पर शुष्क घास के मैदानों में पाए जाते हैं। अब भारत में बस्टर्ड की मुख्यतः चार प्रजातियां देखने को मिलती हैं। इन चार प्रजातियों में सबसे पहला नाम है मैक्वीन बस्टर्ड का, इसके अलावा लेसर फ्लोरिकन, तीसरा बंगाल फ्लोरिकन और अंत में नाम आता है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का, जिसके बारे में आज की हमारी वीडियो है और जिससे संबंधित हम तमाम बातों को जानने की कोशिश करेंगे। तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की बात करें, इसके ऐतिहासिक हैबिटेट को समझने की कोशिश करें तो ऐतिहासिक तौर पर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड मुख्य तौर पर भारतीय उपमहाद्वीप के अधिकांश हिस्सों में पाया जाता था। लेकिन यदि आप मौजूदा स्थिति को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि वर्तमान समय में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की जो आबादी है वो मुख्य तौर पर भारतीय उपमहाद्वीप के केवल दस प्रतिशत हिस्सों तक ही सीमित रह गई है। यानी जाहिर तौर पर पिछले कुछ सालों में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के हैबिटेट में भारी कमी देखने को मिली है। इसके अलावा great Indian bustard उड़ने वाले सबसे भारी पक्षियों में से एक माना जाता है और ये मुख्य तौर पर घास के मैदानों को ज्यादा पसंद करते हैं, यानी ये सबसे ज्यादा घास के मैदानों में पाए जाते हैं। इसके अलावा ये एक स्थलीय पक्षी है। स्थलीय पक्षी होने का क्या मतलब है? तो स्थलीय पक्षी होने का मतलब है कि ये मुख्य तौर पर अपना अधिकांश जो समय है वो जमीन पर बिताते हैं, वो धरती पर ही बिताते हैं और कभी-कभी जब इनका मन करता है तो ये अपने ही हैबिटेट में एक स्थान से दूसरे स्थान पर उड़कर चले जाते हैं। तो इस तरह से ये अपना अधिकांश समय जमीन पर बिताते हैं। इसके अलावा Great Indian Bustard को अपॉर्चुनिस्टिक ईटर कहा जाता है। इसका क्या मतलब है? तो इसका ये मतलब है कि इसको जो भी जो भी इसको खाने का अवसर मिलता है ये उसको खा लेता है, चाहे वो शाकाहारी भोजन हो या फिर मांसाहारी भोजन हो। यानी इसको यदि कीड़े और छिपकली जैसे जो इंसेक्ट हैं वो मिलते हैं तो ये उन्हें भी खा सकता है, और यदि उन्हें वो नहीं मिलते हैं, कोई शाकाहारी भोजन मिलता है जैसे घास मिलती है, तो ये घास को भी खा सकता है। तो इस तरह से इसे अपॉर्चुनिस्टिक ईटर कहा जाता है। इसके अलावा इस संबंध में एक विशेष बात यह भी है कि ये घास के मैदानों का सबसे प्रमुख पक्षी माना जाता है, ग्रासलैंड का सबसे इंपॉर्टेंट बर्ड माना जाता है इसे। कि और इस यही वजह है कि जो तमाम तरह के ग्रासलैंड होते हैं उनके इकोसिस्टम की हेल्थ को समझने के लिए कि ग्रासलैंड की जो घास के मैदान है वहां का जो इकोसिस्टम है उसका स्वास्थ्य कैसा है, उसकी हेल्थ कैसी है, उसको समझने के लिए Great Indian Bustard को एक सबसे इंपॉर्टेंट इंडिकेटर के तौर पर भी उपयोग किया जाता है। अब हम फोटो में देख सकते हैं कि Great Indian Bustard कुछ इस तरह का दिखाई देता है। इसकी सबसे विशेष बात यह है कि इसका जो ऊपरी हिस्सा होता है, यहाँ पर इसके जो क्राउन है वो एक काले कलर का बना होता है। इसके अलावा इसका ये जो गर्दन का हिस्सा है ये हल्के पीले रंग का होता है और इसके नीचे वाला हिस्सा भी काले रंग का होता है। इसके अलावा इसके जो विंग्स होते हैं, जो पंख होते हैं, उन पंखों में ब्राउन कलर और ब्लैक कलर देखने को मिलता है। और यही जो कलरों की बात है, यही कलर इसे तमाम तरह के अन्य बस्टर्ड की प्रजातियों से अलग बनाता है। तो ये तो बात हुई Great Indian Bustard की। अब आगे बढ़ते हैं और इसके संबंध में ये किस तरह से विलुप्ति की कगार पर मौजूद है, किस तरह से एक्सटिंक्ट होने वाला है, उस पर बात कर लेते हैं। तो बीते दिनों भारत में गुजरात के गांधीनगर में United Nation Convention on Migratory Species of Wild Animals के तेरहवें सत्र का आयोजन किया गया था गुजरात के गांधीनगर में। इस तेरहवें सत्र के आयोजन के दौरान भारत सरकार द्वारा दुनिया भर के तमाम देशों को ये सूचित किया गया था कि भारत में पिछले कुछ समय से लगातार Great Indian Bustard की आबादी में कमी देखने को मिल रही है, आबादी लगातार घट रही है, ऐसा भारत सरकार द्वारा सूचित किया गया था। इसके अलावा भारत सरकार ने अपनी रिपोर्ट में यह भी बताया था कि भारत में मौजूदा समय में Great Indian Bustard की जो आबादी है वो मात्र डेढ़ सौ तक सीमित रह गई है। इसके अलावा इसका डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से है उसको लेकर भी कुछ सूचनाएं दी गई थी। तो रिपोर्ट में कहा गया था कि भारत में जो सबसे ज्यादा ग्रेट, Great Indian Bustard की आबादी है वो मुख्य तौर पर राजस्थान में पाई जाती है। राजस्थान में एक सौ अट्ठाईस Great Indian Bustard मौजूद थे।
इसके अलावा गुजरात की कच्छ में 10 great Indian bustard और जो शेष जो Great Indian Bustard बचे वो मुख्य तौर पर महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में मौजूद थे। लेकिन यहाँ सबसे विशेष बात यह है कि ये जो आंकड़ा है ये साल 2021 का है। इसके अलावा मौजूदा समय में Great Indian Bustard की आबादी इससे भी ज्यादा कम हो गई है। तो जाहिर तौर पर ये भारत के लिए, भारत सरकार के लिए एक बहुत ज्यादा चिंता का विषय है। लगातार Great Indian Bustard की आबादी में कमी देखने को मिल रही है और यही वजह है कि आईयूसीएन की रेड लिस्ट में, International Union for Conservation of Nature द्वारा जो रेड लिस्ट जारी की जाती है, उस रेड लिस्ट में Great Indian Bustard को गंभीर रूप से संकटग्रस्त यानी क्रिटिकली एंडेंजर्ड श्रेणी में शामिल किया गया है, उसमें सूचीबद्ध किया गया है। और कई जानकारों का इस संबंध में मानना है कि यदि भारत सरकार द्वारा इस संबंध में बहुत जल्द प्रयास नहीं किए जाते हैं तो Great Indian Bustard जल्द ही एक्सटिंक्ट श्रेणी में पहुंच जाएंगे, जल्द ही विलुप्ति की कगार पर पहुंच जाएंगे। इसके अलावा भारत सरकार द्वारा वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची एक में भी इस Great Indian Bustard को सूचीबद्ध किया गया है और अनुसूची एक में ऐसी प्रजातियों को, ऐसी स्पीशीज को डाला जाता है जो कि मुख्य तौर पर संकट का सामना कर रही हैं, जो कि संकटग्रस्त हैं और जिन्हें जल्द ही तत्काल प्रभाव से सुरक्षा की, संरक्षण की आवश्यकता है, जिनके लिए जल्द से जल्द प्रयास किए जाने की जरूरत है। यानी जाहिर तौर पर इन तमाम बातों से हमें पता चलता है कि मौजूदा समय में भारत में Great Indian Bustard की जो स्थिति है वो बहुत ज्यादा गंभीर बनी हुई है। लेकिन यहाँ सवाल उठता है कि कई एक स्थिति बनी कैसे, यानी Great Indian Bustard के सामने किस तरह के खतरे मौजूद हैं, उन खतरों की बात करते हैं। तो Great Indian Bustard के सामने कई तरह के खतरे मौजूद हैं, लेकिन इन खतरों में दो खतरे सबसे ज्यादा प्रमुख हैं। इनमें पहला खतरा है अवैध शिकार का और दूसरा खतरा है विद्युत ट्रांसमिशन लाइन से टकरा जाने का। अब ये जो अवैध शिकार का खतरा है ये भारत में बहुत कम है, क्योंकि भारत में अवैध शिकार पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया है। लेकिन ये खतरा पाकिस्तान में बहुत ज्यादा है। पाकिस्तान में भी Great Indian Bustard की कुछ आबादी पाई जाती है, तो वहां पर ये खतरा बहुत ज्यादा है। लेकिन भारत में जो सबसे बड़ा खतरा है, जो सबसे प्रमुख खतरा है, वो है विद्युत ट्रांसमिशन लाइन से टकरा जाने का खतरा। दरअसल बीते दिनों भारतीय वन्यजीव संस्थान यानी इंडियन वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई थी। इस रिपोर्ट में बताया गया था कि राजस्थान में हर साल तकरीबन 18 Great Indian Bustards की मौत केवल विद्युत ट्रांसमिशन लाइन से टकरा जाने की वजह से हो जाती है। ये कैसे होता है, इस इससे टकरा किस तरह से जाते हैं, उसकी बात करें तो Great Indian Bustard की जो फ्रंटल विजन होता है, यानी आगे देखने की जो क्षमता होती है, वो बहुत ज्यादा कमजोर होती है, बहुत ज्यादा बहुत दूरी पर वो नहीं देख सकते हैं। यही वजह है कि वो दूर से किसी भी खतरे की पहचान, किसी भी ट्रांसमिशन लाइन की पहचान नहीं कर पाते हैं। लेकिन जब वो उस ट्रांसमिशन लाइन के पास पहुंचते हैं तब वो उस लाइन को देखते हैं, लेकिन पास पहुंचने के बाद उनके लिए वापस आना बहुत बड़ा चुनौती होती है, क्योंकि उनका वजन बहुत ज्यादा होता है, जिसकी वजह से वो अपने अपनी दिशा को, अपने कोर्स को बदल नहीं पाते हैं बहुत जल्दी, और जो great indian bustard अपने कोर्स को नहीं बदलते हैं वो अंततः इस तरह की लाइनों से टकरा जाते हैं और उनकी मौत हो जाती है। तो ये उनके लिए बहुत बड़ा खतरा बनकर सामने आया है और खतरा इसलिए भी है क्योंकि पिछले दो दशकों में, पिछले पिछले 20 सालों में राजस्थान और गुजरात में, कच्छ और थार रेगिस्तान में मुख्य तौर पर नवीकरणीय ऊर्जा पर बहुत ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है, रिन्यूएबल एनर्जी पर बहुत ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है। इन क्षेत्रों में इंफ्रास्ट्रक्चर विकसित किया गया है, विंडमिल स्थापित किए गए हैं और पावर लाइंस का निर्माण भी किया गया है। तो एक तरह से जो आम लोगों के लिए, आम लोगों की सुविधाएं स्थापित करने के लिए यहाँ पर बहुत सारे प्रयास किए गए हैं, लेकिन इन सुविधाओं की वजह से great indian bustard को बड़ी चुनौती का, बड़े गंभीर खतरे का सामना करना पड़ रहा है। तो ये तो खतरे की बात हुई कि great indian bustard के सामने किस तरह के खतरे मौजूद हैं। अब इसके लिए क्या संरक्षण के प्रयास किए गए हैं, उन प्रयासों की बात करें तो यहाँ सबसे विशेष बात ये हो जाती है कि अब तक भारत सरकार द्वारा या किसी भी राज्य सरकार द्वारा इस संबंध में कोई बहुत बड़ा प्रयास नहीं किया गया है, और प्रयास किया भी गया है तो उस प्रयास का कोई विशेष प्रभाव हमें देखने को नहीं मिला है। फिर भी इस संबंध में कुछ प्रयास हुए हैं, उन प्रयासों की बात करते हैं तो great indian bustard के संरक्षण के लिए साल 2015 में भारत सरकार द्वारा great indian bustard के लिए प्रजाति पुनर्प्राप्ति कार्यक्रम यानी स्पीशीज रिकवरी प्रोग्राम की शुरुआत की गई थी। इस प्रोग्राम को मुख्य तौर पर भारत सरकार के तहत पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया था। इस मंत्रालय द्वारा, इस मंत्रालय की एक योजना थी, एक कार्यक्रम था जिसका नाम था वन्यजीव आवासों के एकीकृत विकास कार्यक्रम। इसी कार्यक्रम के हिस्से के तौर पर इस प्रजाति पुनर्प्राप्ति कार्यक्रम को शुरू किया गया था और इस कार्यक्रम का प्राथमिक उद्देश्य भारत में great Indian bustards की जो स्पीशीज है उसकी रिकवरी सुनिश्चित करना था। यानी great indian bustard की स्पीशीज में जो लगातार कमी देखने को मिल रही है, उसकी आबादी में जो लगातार कमी देखने को मिल रही है, उस कमी में कुछ बढ़ोतरी करना था, उस कमी को रोकना था और आबादी में कुछ बढ़ोतरी करना था। इसके बाद इसी कार्यक्रम के हिस्से के तौर पर साल 2019 में पर्यावरण मंत्रालय, राजस्थान सरकार और wild life institute of India द्वारा मिलकर राजस्थान के जैसलमेर में, दरअसल जैसलमेर में एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है डेजर्ट नेशनल पार्क। तो राजस्थान के इस डेजर्ट नेशनल पार्क में एक प्रजनन संरक्षण सुविधा, एक प्रजनन संरक्षण केंद्र की शुरुआत की गई थी ताकि यहाँ पर great indian bustard का प्रजनन सुनिश्चित किया जा सके, उनको उनके उनका पालन पोषण सुनिश्चित किया जा सके और जब वो बड़े हो जाएं, इसका उद्देश्य, इस पूरे कार्यक्रम का उद्देश्य ये था कि जब great indian bustard बड़े हो जाएंगे तो उनको जंगलों में छोड़ दिया जाएगा। लेकिन हम देख सकते हैं क्योंकि पिछले कुछ समय से लगातार great indian bustard की आबादी में कमी देखने को मिल रही है, तो हम कह सकते हैं कि सरकार द्वारा जो प्रयास किए गए हैं, इन प्रयासों का कोई विशेष प्रभाव हमें अभी तक देखने को नहीं मिला है। और यही वजह है कि साल 2021 में सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष great Indian bustard के संरक्षण को सुनिश्चित करने के लिए एक याचिका दायर की गई थी। इनके संरक्षण के लिए एक याचिका दायर की गई थी और इसी याचिका की सुनवाई करते हुए सर्वोच्च न्यायालय द्वारा GIB यानी great Indian bustard के सभी पर्यावासों, यानी जो राजस्थान में उनकी आबादी मौजूद है, जो गुजरात में उनकी आबादी मौजूद है, तो तमाम तरह के जो हैबिटेट्स हैं, इन हैबिटेट्स में बिजली लाइंस को भूमिगत करने का आदेश दिया गया था। यानी ये जो राजस्थान और गुजरात का एरिया है जहां पर इस तरह की प्रजातियां मौजूद हैं, इन इन तमाम एरियाज में जो जो बिजली लाइंस हैं, जो ट्रांसमिशन लाइंस हैं, उन लाइंस को अंडरग्राउंड किए जाने का आदेश सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिया गया था। इसके अलावा बीते दिनों, बीते बुधवार को भी सर्वोच्च न्यायालय द्वारा इस संबंध में एक सुनवाई की गई और इस सुनवाई के दौरान सर्वोच्च न्यायालय द्वारा राजस्थान और गुजरात में प्राथमिकता वाले क्षेत्रों, यानी उन क्षेत्रों जहां पर Great Indian Bustard की कुछ आबादी मौजूद है, इन क्षेत्रों में बर्ड डाइवर्टर लगाने की बात की गई थी। इससे संबंधित आदेश दिया गया था। बर्ड डाइवर्टर यानी बर्ड डाइवर्टर यानी ऐसे उपकरण जिनके माध्यम से Great Indian Bustard को इन जो, जो बिजली ट्रांसमिशन लाइंस होती हैं, इन लाइन से टकराने से रोका जा सकेगा, उनको उनकी दिशा को डाइवर्ट किया जा सकेगा। तो इस तरह का आदेश सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिया गया है। इसके अलावा इसी आदेश को ध्यान में रखते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने दोनों राज्यों के मुख्य सचिवों से छह हफ्ते में इस संबंध में रिपोर्ट भी मांगी है। इसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सरकार को भी सुझाव दिया गया है। सर्वोच्च न्यायालय ने सरकार को यह सुझाव दिया है कि जिस तरह सरकार द्वारा Project Tiger की शुरुआत की गई थी, इस Project Tiger की शुरुआत सरकार द्वारा टाइगरों के संरक्षण के लिए की गई थी, तो जिस तरह से सरकार ने Project Tiger शुरू किया है उसी की तर्ज पर सरकार Project GIB भी शुरू कर सकती है या फिर प्रोजेक्ट बस्टर्ड भी शुरू कर सकती है, ताकि भारत में Great Indian Bustard और बस्टर्ड की तमाम अन्य जो प्रजातियां हैं उनका संरक्षण सुनिश्चित किया जा सके। तो अब ये भारत सरकार पर निर्भर करता है कि सरकार इस सुझाव को मानती है या फिर इस संबंध में कोई दूसरी योजना लेकर आती है, दूसरी कोई नीति बनाती है। लेकिन यहाँ इस बात से इनकार बिल्कुल नहीं किया जा सकता कि वर्तमान समय में भारत में Great Indian Bustard की जो प्रजाति है उसे बचाने के लिए एक नीति की आवश्यकता जरूर महसूस की जा रही है और सरकार को इस संबंध में जल्द से जल्द कोई बड़ा कदम उठाना चाहिए। तो ये तो बात हुई सर्वोच्च न्यायालय के हस्तक्षेप की। अब अंत में प्रश्न की बात कर लेते हैं। प्रश्न जो है वो प्रीलिम्स का है और आप वीडियो में जिन तथ्यों की चर्चा की गई है उनके आधार पर इसको आसानी से हल कर सकते हैं। आज का हमारा प्रश्न है कि Great Indian Bustard के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हमारा पहला कथन है, यह केवल भारतीय उपमहाद्वीप में पाया जाता है, यानी केवल इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पाया जाता है।
दूसरा कथन है हमारा कि इसे आईयूसीएन की रेड लिस्ट में गंभीर रूप से संकटग्रस्त श्रेणी में सूचीबद्ध किया गया है, यानी क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में डाला गया है। अब आपको बताना है कि इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सही है। हमारे ऑप्शन है कि केवल एक सही है, केवल दो सही है, या फिर एक और दो दोनों सही है, या फिर दोनों ही ऑप्शन, दोनों ही विकल्प हमारे गलत हैं, दोनों ही कथन गलत हैं। अब आप कमेंट बॉक्स में सवाल का जवाब दे सकते हैं। मुझे आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से जिन बिंदुओं पर चर्चा की गई है वो आपको समझ में आएंगे और यदि आपके प्रश्न पत्र में इससे संबंधित कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।